नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त पुरुषोत्तम कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल किसानों की पाठशाला में। साथियों, भारत सरकार के द्वारा किसानों की आय को दोगुना करने या किसानों की आय को बढ़ाने के लिए तथा इसके साथ साथ ग्रामीण क्षेत्रों में खुशहाली लाने के उद्देश्य से विभिन्न कार्यक्रम एवं विभिन्न योजनाएँ चलाई जा रही हैं, जिनके अंतर्गत मध्यम एवं छोटे वर्ग के किसान लाभ लेकर अपनी आमदनी को बढ़ा सकते हैं। भारत सरकार की एनएलएम या नेशनल लाइव स्टॉक मिशन के तहत बकरी पालन के व्यवसाय को करके भी आप एक अच्छा लाभ ले सकते हैं। इसके लिए भारत सरकार के साथ साथ विभिन्न राज्यों की सरकारें किसानों को इस कार्य के लिए प्रोत्साहित कर रही हैं। इस योजना के अंतर्गत किसान या पशुपालक भाई बैंकों से ऋण प्राप्त करके जिस पर आपको 30 से 40 प्रतिशत तक की सब्सिडी मिल जाती है, इससे आप अपने व्यवसाय को स्टार्ट कर सकते हैं। साथियों, इस योजना का लाभ लेने के लिए आपको क्या करना है, लोन के लिए कहाँ आवेदन करना है, पूरी प्रक्रिया मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए जिससे कि आपको एक सही और सटीक जानकारी मिल सके। तो चलिए किसान भाइयों, शुरू करते हैं। साथियों, अगर आप राष्ट्रीय पशुधन मिशन के अंतर्गत आप भी इस व्यवसाय को करना चाहते हैं तो इसके अंतर्गत आपको चार लाख रुपए तक का लोन मिल जाता है। इस लोन पर आपको 30 से 40 प्रतिशत तक की सब्सिडी भी मिल पा मिल जाती है। सबसे पहले आपको एनएलएम की वेबसाइट से बकरी पालन व्यवसाय के लिए आवेदन फार्म को डाउनलोड करना है। इस फार्म को आप सही ढंग से भरने के बाद सभी आवश्यक दस्तावेज जैसे Aadhaar card, PAN card, project report, bank passbook की फ़ोटोकॉपी, जाति प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र की कॉपी संलग्न करके ग्राम प्रधान से अटेस्ट यानी अनुमोदन कराना है। ग्राम प्रधान से अनुमोदन कराने के बाद आप इस फार्म को अपने नज़दीकी राजकीय पशु चिकित्सालय में जमा कर देना है। राजकीय पशु चिकित्सालय के जो चिकित्सा अधिकारी आपके आवेदन फार्म को पशुपालन विभाग को फॉरवर्ड कर देते हैं। जैसे ही आपका फॉर्म पशुपालन विभाग को प्राप्त हो जाएगा, पशुपालन विभाग आपके आवेदन फार्म को स्वीकृति दे देगा और उसके बाद आपको आपके फॉर्म को बैंक को फॉरवर्ड कर दिया जाता है। अब जैसे ही आपका लोन आवेदन बैंक के पास पहुंचता है तो बैंक अधिकारी आपके यहाँ विजिट कर, करते हैं। सब कुछ सही पाए जाने पर वह आपके लोन आवेदन की स्वीकृति दे देते हैं। इसके बाद बैंक अधिकारी इस आवेदन फॉर्म को पुनः पशुपालन विभाग को भेज देते हैं। पशुपालन विभाग को पुनः आवेदन भेजने का मुख्य वजह आपकी सब्सिडी के लिए भेजा जाता है। विभाग के द्वारा जैसे ही आपकी सब्सिडी आपकी संबंधित बैंक शाखा को भेज दी जाती है, सब्सिडी बैंक में पहुँचने के बाद बैंक आपकी एक फ़ाइल तैयार करता है और आपको इसके पश्चात लोन डिसबर्स कर देता है। किसान भाइयों, यह लोन आपको पाँच वर्ष में किस्तों के रूप में लौटाना होता है।
प्रत्येक छमाही के हिसाब से आपकी किस्त बांट दी जाती है। यदि आप एक लाख का लोन लेते हैं तो 40 परसेंट सब्सिडी के हिसाब से चालीस हज़ार रुपये सरकार की तरफ से आपको मिलते हैं। बाकी के साठ हज़ार रुपये आपको मय ब्याज के बैंक को लौटाने होते हैं। किसान भाइयों, आप इस तरह से नेशनल लाइव स्टॉक मिशन की इस योजना के अंतर्गत बकरी पालन का व्यवसाय आसानी से करके अपनी आय को बढ़ा सकते हैं। किसान भाइयों, यदि जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें।